So finally Loki god of stories बन चुका है। जैसा कि मैंने इससे पहले अपने शॉर्ट में शायद बताया था कि लोकी गॉड ऑफ स्टोरीज बनने वाला है एमसीयू में। सो हाँ, लोकी सीजन 2 के फिनाले के साथ लोकी गॉड ऑफ स्टोरीज बन चुका है और बहुत ही बड़ा बवाल भी हो चुका है। यानी लोकी के फिनाले को देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि डिज्नी के पास या फिर मार्वल की ऐसी कोई सीरीज होगी जो इतनी परफेक्ट होगी। सच में लोकी सीजन 2 के फाइनल एपिसोड को देखने के बाद अंदर से खुशी भी हुई लोकी के लिए कि लोकी को फाइनली उसका थ्रोन मिल चुका है, लेकिन थोड़ा सा दुख भी हुआ कि जब उसे थ्रोन नहीं चाहिए था तभी उसे थ्रोन मिला। लेकिन एक चीज अच्छी हुई कि लोकी अब इतना पावरफुल बन चुका है कि मुझे नहीं लगता कि एमसीयू में अभी के लिए तो कोई भी इतना पावरफुल है। यानी Loki literally god of story slash god of multiverse slash god of everything बन चुका है। यानी अभी वो किसी की भी स्टोरी को अपने हिसाब से बदल सकता है। सो समझ जाओ कि लोकी गॉड तो ऑलरेडी था, लेकिन अभी वो इतना पावरफुल बीइंग बन चुका है कि उसे कोई रोक भी नहीं सकता। लेकिन फिर भी लोकी दिल से इतना अच्छा है कि ये सब कुछ वो अपने फायदे के लिए नहीं कर रहा, बल्कि अपने दोस्तों के लिए कर रहा है, सबको उनके हिस्से की फ्री विल देने के लिए कर रहा है। सच में लोकी सीजन 2 का फिनाले मुझे इतना अच्छा लगा कि मुझे तो नहीं लगता कि अभी की रिलीज हुई किसी भी सीरीज का फिनाले इतना अच्छा होगा। एटलीस्ट जितनी मैंने देखी है उनका तो इतना अच्छा फिनाले नहीं था। अच्छा था बट इतना अच्छा नहीं। खैर अभी आते हैं एपिसोड के ऊपर, स्टार्टिंग से बात करते हैं क्योंकि इस एपिसोड को एक्सप्लेन और ब्रेकडाउन भी तो करना है। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना। सो लोकी सीजन 2 का ये फाइनल एपिसोड थोड़ा सा इंटरेस्टिंग तरीके से स्टार्ट हुआ। यानी इस एपिसोड के स्टार्टिंग में जो रिकैप दिखाया जाता है, उसके बाद मार्वल स्टूडियोज का जो लोगो आता है उसके अंदर जो हमें क्लिप्स दिखाए जाते हैं सुपर हीरोज के, उन्हें रिवर्स में दिखाया गया है। मे भी हो सकता है कि बहुत से लोगों ने उसे मिस कर दिया होगा, लेकिन ध्यान से देखना वो सारे क्लिप्स रिवर्स में चलते हैं और उसी के थ्रू अपना कैमरा पैन होते हुए उस सीन पे जाता है जिस सीन को हमें फिफ्थ एपिसोड के एंडिंग में दिखाया गया था। यानी हमने देखा था ना कि लोकी ने अभी टाइम स्लिपिंग को कंट्रोल करना सीख लिया है और वो उस टाइम में चला गया है जब ये सब लोग टेम्पोरल लूम को ठीक करने की कोशिश कर रहे थे, विक्टर टाइमली को टेम्पोरल लूम के अंदर भेज के। लेकिन फिर हमने देखा था कि विक्टर टाइमली के नूडल्स बन गए थे, तो वैसा ही कुछ यहाँ पे भी होता है। लेकिन अभी फ्यूचर वाला लोकी पास्ट में आया है तो वो ओरोबोरस से जाके पूछता है कि हम इसे किसी और तरीके से कर सकते थे क्या। तो ओरोबोरस कहता है कि चीजों को अगर थोड़ा सा जल्दी करते तो मे भी हो सकता था कि हम इसे ठीक भी कर पाते। तो लोकी बार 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 अपनी टाइम स्लिपिंग का यूज करके टाइम जंप करता है, लेकिन जितनी बार वो उस सीन को यानी विक्टर टाइमली के टेम्पोरल लूम के अंदर जाने वाले सीन को जितनी जल्दी करने की कोशिश करता है उतनी बार विक्टर टाइमली के नूडल्स बन जाते हैं। मिस मिनट्स की भी हेल्प लेने की कोशिश करता है, यानी सब कुछ ट्राई करता है, लेकिन कुछ भी ठीक नहीं होता। तो फिर वो थोड़ा सा टाइम में और पीछे जाता है, यानी उस समय में जाता है जहां पे विक्टर टाइमली और ओरोबोरस फर्स्ट टाइम एक दूसरे से मिले थे, जहां पे इन सब ने मिलकर टेम्पोरल लूम को ठीक करने का प्लान बनाया था। तो उसी प्लान को लोकी तेजी से इन सबको समझाता है ताकि टाइम वेस्ट ना हो, और ओबी से कहता है कि उसे उस डिवाइस को बनाना पड़ेगा जो टेम्पोरल लूम की रिंग्स को और बड़ा बना सके ताकि बहुत सारी टाइमलाइंस उसमें फिट हो सके और प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। लेकिन ओबी कहता है कि उसे बनाने के लिए, उस डिवाइस को बनाने के लिए उसे बहुत ज्यादा टाइम लगेगा और इस पे भी डिपेंड करता है कि उसे उसके बारे में नॉलेज कितना है। तो फिर लोकी ओबी से कहता है कि तुम्हारे पास फिजिक्स, मैकेनिक्स और इंजीनियरिंग के रिलेटेड जितना नॉलेज है उसे सीखने के लिए मुझे कितना टाइम लगेगा। तो लोकी को पता चलता है कि उसे सीखने के लिए उसे सेंचुरीज लगेंगी, और सिर्फ एक सेंचुरी नहीं बल्कि मल्टीपल सेंचुरीज। यानी इसी से पता चलता है कि लोकी कितना डेडिकेटेड है चीजों को ठीक करने के लिए, क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसके दोस्तों को कुछ हो जाए और वो अकेला पड़ जाए, जिसकी वजह से वो सेंचुरीज टाइम स्पेंड करता है चीजों को सीखने के लिए। और फिर हमें दिखाया जाता है कि सेंचुरीज के बाद अब लोकी को हर एक चीज आती है, जितना नॉलेज ओरोबोरस के पास था सब उसे आता है, उसे किसी को पूछने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और उसी नॉलेज का यूज करके लोकी वो थ्रूपुट डिवाइस बनाता है जिसकी वजह से टेम्पोरल लूम को ठीक किया जा सकता है। मतलब अभी सारी चीजें सही तरीके से हो रही है, उन्होंने डिवाइस भी बना लिया, टाइम भी बचा लिया, और विक्टर टाइमली जब टेम्पोरल लूम के अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है तो वो भी अभी नूडल्स नहीं बना। तो जो भी लोकी ने प्लान किया था वो प्लान सक्सेसफुल हो जाता है, डिवाइस कनेक्ट हो जाता है टेम्पोरल लूम के साथ, टेम्पोरल लूम की रिंग्स बड़ी हो जाती है, सब कुछ ठीक भी हो जाता है। लेकिन थोड़े ही समय बाद टेम्पोरल लूम फिर से अनस्टेबल होने लगता है, जहां पे वो भी कहता है कि हमने थ्रूपुट बड़ा तो कर लिया, यानी रिंग्स बड़ी तो कर ली, लेकिन जो टाइमलाइंस की ब्रांचेस बनी है वो बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से अभी टेम्पोरल लूम फिर से अनस्टेबल हुआ है। जिस चीज को विक्टर टाइमली क्लियर करते हुए कहता है कि टाइमलाइंस अपने आप ही डुप्लीकेट हो रही है और इन्फिनिटली डुप्लीकेट हो रही है, यानी उन टाइमलाइंस को कंटेन करने का तरीका है ही नहीं, ऐसा हम इन्फिनिट वाला डिवाइस बना ही नहीं सकते। मतलब अभी किसी भी तरीके से टेम्पोरल लूम को नहीं रोका जा सकता, जिसकी वजह से लोकी को सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता नजर आता है, यानी उसे अब उस समय में जाना पड़ेगा जब सिल्वी ने ही हू रिमेन्स को मार दिया था। वहां जाके उसे सिल्वी को रोकना पड़ेगा, ही हू रिमेन्स को मरने नहीं देना पड़ेगा, और यही एक रास्ता है जिसकी वजह से सब कुछ ठीक हो सकता है। लेकिन प्रॉब्लम तो वही है कि जब भी वो सिल्वी को रोकने की कोशिश करता है तो सिल्वी उसे कहती है कि मुझे रोकना है तो मुझे जान से मारना पड़ेगा। वो बहुत बार ट्राई करता है, ऐसा समझ जाओ कि उसने हजारों बार लाखों बार ट्राई किया होगा, लेकिन फिर भी सिल्वी नहीं मानती। उसे लोकी रोक ही नहीं पाता, क्योंकि लोकी सिल्वी से इतना प्यार करता है कि वो चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए सिल्वी को जान से नहीं मार सकता। और मुझे तो इवन ये भी लगता है कि सिल्वी की जगह अगर कोई भी होता, यानी मोबियस होता, बी फिफ्टीन होती या फिर कोई भी होता, तो लोकी उसे भी जान से नहीं मार पाता, क्योंकि वो अपने दोस्तों से प्यार ही उतना करता है। खैर उस सीन में सिल्वी को वो जान से नहीं मार पाता, इसलिए वो ही हू रिमेन्स को कहता है कि कम से कम तुम तो खुद को डिफेंड कर लो, कुछ ऐसा करो कि सिल्वी तुमको ना मार पाए। सो ही हू रिमेन्स अपने टेम्पैड का यूज करके सिल्वी को टाइम में पॉज कर देता है और लोकी से बात करता है और लोकी से पूछता है कि तुम ऐसा कितने समय से कर रहे हो, यानी सिल्वी को रोकने की तुम कोशिश कितने समय से कर रहे हो, कितनी बार तुमने ट्राई किया, और तुम्हें क्या लगता है मैं ही हू रिमेन्स ऐसे ही एक जगह बैठ के खुद को मरने दूंगा, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। फिर लोकी को पता चलता है कि ही हू रिमेन्स ही विक्टर टाइमली का फ्यूचर है, जहां पे एच डब्ल्यू आर यानी ही हू रिमेन्स कहता है कि तुम्हें अब तक टाइम पॉज करना भी नहीं आया और बहुत बार ट्राई करो सिल्वी को रोकने का, तब जाके तुम्हें टाइम शायद पॉज करना भी आए। लेकिन फिर लोकी किसी भी डिवाइस का यूज ना करते हुए टाइम को पॉज कर देता है और ही हू रिमेन्स को कहता है कि तुम्हें कैसे पता कि मुझे क्या आता है क्या नहीं, और तुम्हें कैसे पता कि ये जो हमारे बीच में कन्वर्सेशन हो रहा है वो इससे पहले भी हमने नहीं किया। फिर इन्हीं दोनों के बीच के कन्वर्सेशन में हमें ये पता चलता है कि चीजों को किसी भी तरीके से ठीक नहीं किया जा सकता अगर ही हू रिमेन्स मरता है तो। जिसकी वजह से ही हू रिमेन्स ने ये सब कुछ प्लान किया था, यानी विक्टर टाइमली का फ्यूचर ही हू रिमेन्स बनेगा और ही हू रिमेन्स को जब सिल्वी मारने आएगी तो लोकी उसे रोकने आएगा। ये सब कुछ ऑलरेडी ही हू रिमेन्स ने प्लान किया हुआ था, जिसकी वजह से लोकी के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता बचता है, यानी कि सिल्वी को जान से मारने का। तब लोकी फिर से टाइम स्लिप कर जाता है और इस बार उस समय में जाता है जब टीवीए ने लोकी को फर्स्ट टाइम पकड़ के लाया था और मोबियस उसका टाइम थिएटर में इंट्रोगेशन कर रहा था। तो वहीं पे लोकी और मोबियस के कन्वर्सेशन के बीच में मोबियस उसे एक स्टोरी बताता है, खुद की स्टोरी बताता है कि जब मोबियस एक बच्चे को प्रोन नहीं कर पाया था तो उसकी वजह से बहुत से लोगों की जान चली गई थी। यानी मोबियस लोकी को यह बताने की कोशिश करता है कि हमें लाइफ में टफ डिसीजंस लेने पड़ते हैं, चाहे हमारे लिए कोई चीज अपने जान से भी प्यारी क्यों ना हो, हमें उसे सेक्रीफाइस करना पड़ता है। जिसकी वजह से वहां पे लोकी को समझ में आता है कि सिर्फ और सिर्फ सिल्वी को बचाने के चक्कर में वो पूरे यूनिवर्स को तबाह नहीं होने दे सकता। जिसकी वजह से वो फ्यूचर के उस समय में जाता है जहां पे उसके दोस्त नूडल्स बन चुके थे, जहां पे वो टाइम स्टॉप कर देता है, सिल्वी को नूडल्स नहीं बनने देता और उससे पूछता है कि मुझे क्या करना चाहिए, मेरे पास कोई और रास्ता ही नहीं है। तो फिर सिल्वी कहती है कि तुम मुझे मार के फिर से वही करोगे, यानी ही हू रिमेन्स अगर फिर से जिंदा बच गया तो वो फिर से लोगों की फ्री विल छीन लेगा। तो फिर लोकी कहता है कि अगर लाइफ ही नहीं बचेगी तो फ्री विल क्या अंड में डालोगे? <laughs> मतलब समझ जाओ कि लोकी सही कह रहा है। लेकिन फिर सिल्वी कहती है कि तुम एक नाइटमेयर को दूसरे नाइटमेयर से रिप्लेस कर रहे हो, जो कि सही नहीं है। तो सिल्वी के रिप्लेस इस वर्ड का यूज करने की वजह से लोकी को एक आइडिया आता है, इसलिए वो टाइम स्लिप करके उस समय में जाता है जहां पे ये सब लोग मिलकर टेम्पोरल लूम को ठीक करने की कोशिश कर रहे होते हैं, विक्टर टाइमली को टेम्पोरल लूम के अंदर भेज के, जहां पे लोकी को पता होता है कि वो क्या करने वाला है, जिसकी वजह से वो इमोशनल होके खुद ही टेम्पोरल लूम के अंदर घुसने की कोशिश करता है, घुसता भी है, जहां पे हमें सच में बहुत ही एपिक सीन देखने को मिलता है। यानी लोकी जैसे जैसे टेम्पोरल लूम के अंदर जा रहा है वैसे वैसे उसके कपड़े फट रहे हैं और उसका जो ओरिजिनल कॉस्ट्यूम है वो बाहर निकल के आ रहा है, उसके हॉर्न्स बाहर निकल के आ रहे हैं। और फिर वहां पे हमें पता चलता है कि लोकी कितना पावरफुल है, उसे ऐसे ही गॉड नहीं कहा जाता। जहां पे वो अपनी मैजिक का यूज करके टेम्पोरल लूम को ही तोड़ देता है, यानी कि सारी की सारी टाइमलाइंस को फ्री कर देता है। लेकिन टेम्पोरल लूम के डिस्ट्रॉय होने के बाद, टाइमलाइंस फ्री होने के बाद उन टाइमलाइंस में जान ही नहीं बचती। तो वहां पे लोकी उन टाइमलाइंस को अपने मैजिक की मदद से जान देने की कोशिश करता है, लेकिन जब उसे वो पकड़ के रखता है तब वो टाइमलाइंस जिंदा हो जाती है, लेकिन जब वो छोड़ देता है तब वो टाइमलाइंस फिर से मर जाती है। जिसकी वजह से वहां पे लोकी को पता चलता है कि उसे हमेशा के लिए इन टाइमलाइंस को अपनी पावर की मदद से जिंदा रखना पड़ेगा, उन्हें छोड़ना नहीं पड़ेगा। तो वहां पे लोकी अपना फेट एक्सेप्ट कर लेता है, स्पेस टाइम में एक होल बना के वो एंड ऑफ टाइम में चला जाता है, जहां पे वो अपने साथ उन टाइमलाइंस को भी लेके जाता है। और वो सीन सच में एपिक, बैडएस और इमोशनल था। लोकी उन टाइमलाइंस को लेके अपने थ्रोन पे बैठता है, यानी फाइनली उसे अपना थ्रोन मिल गया, लेकिन वो खुश नहीं है क्योंकि अभी वो कभी भी उन टाइमलाइंस को छोड़ नहीं सकता, उसे हमेशा के लिए उन टाइमलाइंस को अपने हाथों में पकड़ के रखना पड़ेगा। और इतना बड़ा सेक्रीफाइस वो इसलिए कर रहा है ताकि ही हू रिमेन्स की तरह वो अपनी दोस्तों की लाइफ को कंट्रोल ना करे, उन्हें एक अपनी फ्री विल दे, मतलब अपने दोस्तों की फ्री विल के लिए वो खुद की फ्री विल को डिस्ट्रॉय करने के लिए भी रेडी है। जहां पे ऐसा कह सकते हैं कि लोकी खुद एक टेम्पोरल लूम बन चुका है। और यहाँ पे जैसे टाइमलाइंस का ट्री बन चुका है वैसे ही नॉर्थ माइथोलॉजी में भी है, जिसे यागदारासिल यानी कि ट्री ऑफ लाइफ कहा गया है, जो ट्री नाइन वर्ल्ड स्लैश नाइन रियल्म्स को डिपिक्ट करती है, जिसके बारे में थॉर ने जेन को भी सिखाया था। यहीं पे हमें समझ में आता है कि लोकी का कैरेक्टर कितना डेवलप हो चुका है, जहां पे वो पहले ग्रीडी और सेल्फिश था, अब वो अपने दोस्तों के लिए खुद को सैक्रिफाइस करने के लिए तैयार है। मुझे तो लगता है कि अब वो अगर ट्राई करेगा तो म्योलनिर को भी उठा लेगा। यानी थॉर ने जैसे अपनी फर्स्ट फिल्म में सैक्रिफाइस वाली चीज को सीखा था, वैसे ही लोकी ने अब उसे सीखा है। खैर, मुझे उस सीन को देख के सच में समझ में नहीं आ रहा था कि मुझे क्या फील करना चाहिए, खुश होना चाहिए लोकी को उसका थ्रोन मिल गया इसलिए, या फिर दुखी होना चाहिए कि लोकी की आंखों में आंसू थे उसे देख के। बट हाँ, यहाँ पे हमें एक चीज तो पता चल गई है कि लोकी जितनी भी टाइमलाइंस होल्ड कर रहा है उन सब टाइमलाइंस को वो देख सकता है, चाहे तो उन्हें चेंज भी कर सकता है अपने हिसाब से, लेकिन वो अभी इतना अच्छा बन चुका है कि वो ऐसा नहीं करना चाहता। लेकिन अभी वो अपने दोस्तों को उन टाइमलाइंस में देख सकता है क्योंकि मोबियस भी अपनी लाइफ में वापस जाना चाहता है, जिसे देख के लोकी खुश भी है, एट द सेम टाइम वो दुखी भी है क्योंकि वो अपने दोस्तों से दूर है। बट हाँ, मुझे इतना पता है कि ये परमानेंट नहीं है क्योंकि बहुत बड़ा कांड होने वाला है, मल्टीवर्सल वॉर स्टार्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से किसी ना किसी तरीके से लोकी को सीक्रेट वॉर्स में तो लाया ही जाएगा। खैर, अभी के लिए तो ही हू रिमेन्स मर चुका है, रेनस्लेयर का भी दी एंड हो चुका है, यानी लोकी के जो भी थ्रेट्स थे वो खत्म हो चुके हैं। और अगर आप लोगों को याद होगा तो लोकी के मेकर्स ने यह भी कहा था कि थॉर और लोकी का रीयूनियन होना पक्का है, तो ऐसा मत समझना कि लोकी की स्टोरी का यहाँ पे एंड हो चुका है। हाँ, लोकी के सीजन्स में भी नहीं आएंगे, लेकिन मार्वल के अपकमिंग जो प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं, जो भी बड़े इवेंट्स होंगे, उसमें हमें लोकी नजर आएगा। सो हाँ, फाइनली Loki season 2 खत्म हो चुका है और मजाक नहीं, ओवरऑल सीरीज सच में बहुत ही बैडएस लगी मुझे। मुझे नहीं लगता कि लोकी का फिनाले इससे अच्छा हो सकता था। वेल, मुझे तो ये सीरीज बहुत पसंद आई। सीजन 2 के रिलेटेड आपके क्या थॉट्स है मुझे कमेंट में जरूर बताना। I hope कि आप लोगों को ये एपिसोड समझ में आया होगा, लेकिन अगर कुछ गलती से मेरे से मिस हो गया होगा तो मुझे कमेंट में जरूर बता देना। इसके अलावा मार्वल की कल द मार्वल्स ये जो फिल्म रिलीज हुई है इसका भी मैंने रिव्यू किया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल पे है, देख लेना, या फिर स्क्रीन पे वीडियो नजर आ रहा होगा उसे टैप करके देख लेना। साथ ही अगर आप लोगों को इस वीडियो में से थोड़ा सा भी कुछ पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना। सो मिलता हूँ ऐसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।